हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी जानते हैं कि यूपीएससी कई बार ना स्पोर्ट्स के ऊपर भी कुछ क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो आज एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग खबर थी कि जो रविचंद्रन अश्विन है, जो R Ashwin, जो लोग जानते नहीं होंगे शायद, तो मैं थोड़ा बता दूं, ये इंडियन बॉलर हैं। तो इनके द्वारा ये पहले इंडियन बॉलर बने हैं जिन्होंने अपने करियर के अंदर फादर और उनके बेटे दोनों को यहाँ पर डिसमिस किया है। बेसिकली जो शिवनारायण चंद्रपाल हैं वेस्ट इंडीज़ के, उनको और उनके बेटे को भी यहाँ पे उन्होंने डिसमिस किया है। और साथ में ही ना एक बड़ी इंटरेस्टिंग और भी चीज़ थी, यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो इंडियन टीम की जर्सी के ऊपर आपको ड्रीम इलेवन देखने को मिलेगा। आप लोग भी काफ़ी लोग जानते होंगे ड्रीम इलेवन के बारे में, राइट। काफ़ी लोग खेलते भी आजकल, तो मैंने हर किसी को लगभग मैं इसके ऊपर ड्रीम इलेवन को खेलते हुए देखा है, इंक्लूडिंग जो हमारे ऑफिस के जो सिक्योरिटी गार्ड वाले भैया हैं ना, वो भी खेल रहे थे एक दिन। तो मैंने उनसे पूछा कि आप खेल रहे हो, कहते इसको सौ रुपया लगाऊंगा सर तो दो सौ रुपया मिल जाएगा। तो इस तरह से काफ़ी लोग इसको आजकल खेलते हैं, ठीक है ना। पर हमारी सरकार ने इसके ऊपर अट्ठाईस परसेंट टैक्स लगा दिया है ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर। अभी थोड़े दिन पहले जीएसटी की मीटिंग हुई थी, उसके अंदर ये बात करी गई थी। अब काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि सर इससे ना ऑनलाइन गेमिंग बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, और काफ़ी हद तक उनकी बात सही भी है। ये थोड़े देखो लंबी चर्चा वाला मुद्दा है, हम इसको इकोनॉमी दिस वीक के अंदर डिस्कस करेंगे। मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे इस पर्टिकुलर मूव की वजह से कहीं ना कहीं हो सकता है कि हमारी जो ऑनलाइन इंडस्ट्री है, ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ, उसको एक मैसिव हिट लगेगा इससे। ठीक है, काफ़ी लोग ऐसा भी बोल रहे हैं ड्रीम इलेवन हो गया, मोबाइल प्रीमियर लीग हो गया, यहाँ पर हो सकता है हज़ारों लोगों की नौकरियाँ भी जाए। ठीक है, चलो उसको डिस्कस करेंगे इकोनॉमी दिस वीक के अंदर। बट बिफोर that आज के न्यूज़पेपर के अंदर आप नोटिस कीजिए इन्फ्लेशन के रिगार्डिंग खबर है। अब देखो इन्फ्लेशन तो हम कई बार चर्चा करते रहते हैं, तो यहाँ पर क्या हुआ है ना, अभी आप जानते हो कि आरबीआई का एक टारगेट है। क्या टारगेट है सर? कि इन्फ्लेशन को दो से छः परसेंट के बीच में रखना, ठीक है, बेसिकली फोर प्लस माइनस टू के बीच में रखना। तो अभी का जो डेटा आया है ना, यहाँ पर आप नोटिस कीजिए, तो यहाँ पर हमारे जून के अंदर जो डेटा आया है इट इज़ फोर पॉइंट एट वन परसेंट। पिछले महीने सर कितना था? फोर पॉइंट थ्री वन परसेंट। तो हुआ क्या है ना, हमारे यहाँ पे जो इन्फ्लेशन है, जो रिटेल इन्फ्लेशन है, वो बढ़ी है। सर क्यों बढ़ी है? देखो फूड इन्फ्लेशन की वजह से। मैंने कितनी बार तो बताया आपको, आप किसी भी चीज़ का आजकल दाम उठा के देख लो। देखो कल टमाटर एक सौ सत्तर रुपये किलो चल रहे थे मार्केट के अंदर। उसी तरह से आपके दालें हो गया, आपका दूध, आपके सीरियल्स, हर चीज़ का दाम कहीं ना कहीं हमें एक बढ़ता हुआ देखने को मिला है, और उस वजह से हमें ये रिटेल इन्फ्लेशन हमें बढ़ती हुई देखने को मिली है in the month of June. आई बात समझ में? अच्छी बात यह है कि अभी भी हम छः परसेंट से नीचे हैं, जो हमारा अपर टॉलरेंस लिमिट है ना, कि इससे ऊपर नहीं जाना छः परसेंट से, ठीक है ना, बेस से नीचे नीचे रखना है, तो उसके अंदर तो हम हैं, पर कहीं ना कहीं हमें बढ़ती हुई देखने को मिली है। साथ में इस आर्टिकल के अंदर ये बात भी करी गई है कि अब देखो बारिशें हो रही हैं, फ्लडिंग हो गई है काफ़ी जगह के अंदर, कहीं ना कहीं उससे चीज़ों के दाम और बढ़ सकते हैं। तो शायद आज जो हमें 4.81% देखने को मिला है ना इस महीने, जून के महीने में, वो शायद हो सकता है जुलाई में थोड़ा और बढ़ जाए, राइट। तो ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। उसी तरह से Indian Express के अंदर भी कुछ बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, उन सभी को आज हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर देख सकते हो, जो यमुना का जल स्तर है आप नोटिस करोगे 45 साल से भी ऊपर चला गया है। हमारे जो सीएम साहब है, ठीक है, उन्होंने भी बात करी है इसके रिगार्डिंग कैसे इसको टैकल किया जाए, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। डेट है आज की 13 July और आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है with regards to MPI, multi dimensional poverty index. देखो, जब हम बात करते हैं ना पॉवर्टी की, गरीबी की, तो काफ़ी बार ऐसा लगता है कि पॉवर्टी का मतलब शायद ना सिर्फ पैसा ना होना इस पॉवर्टी की कमी, पर ये एक सिंगल डायमेंशनल या फिर इसको हम यूनी डायमेंशनल अप्रोच बोल सकते हैं कि आपने सिर्फ ये देखा कि अच्छा इसके पास पैसा नहीं है तो ये गरीब है। पर आज के टाइम पे ऊपर ना हमारी जो डेफिनेशन है पॉवर्टी की वो मल्टी डायमेंशनल हो चुकी है। सर मल्टी डायमेंशनल कैसे? देखो, मान लो एक यहाँ पे पर्सन है, ठीक है ना, इसके पास हो सकता है थोड़ा बहुत पैसा हो, पर शायद किसी भी कारण की वजह से ये अपने बच्चे को स्कूल ना भेज पाए, ये हो सकता है वहाँ पे स्कूल ही ना हो, ठीक है ना, या फिर कुछ और कारणों की वजह से उसको स्कूल जाने में दिक्कत आए, ठीक है, या फिर लेट्स से और एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे कोई इंसान के वो अच्छी हेल्थ केयर ना वो अफोर्ड कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पर ना आजकल के जो इकोनॉमिस्ट है वो काफ़ी ब्रॉडर सेंस में पॉवर्टी को देखते हैं। पॉवर्टी का मतलब सिर्फ पैसे से नहीं, और भी अच्छी जो सहूलतें होती हैं, जो अच्छी बेसिक फैसिलिटीज़ होती हैं, उनके साथ लिंक कर दिया गया है। इवन देखो, आप जो डॉक्टर अमर्त्य सेन के बारे में आप जानते होंगे, वो तो बोलते हैं कि किसी के पास अगर फ्रीडम चॉइस लेने की नहीं है तो वो भी गरीब है। कहने का मतलब क्या, अगर आपके पास आज़ादी नहीं है ना कि आप क्या बोलना चाहते हो या फिर आप ज़िंदगी में क्या करना चाहते हो, वो भी इंसान गरीब है। अगर मान लो जैसे आप में से कुछ लोग हो सकते हैं यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं आप लोग, हो सकता है आप में से कुछ लोग अपनी मर्जी से तैयारी करते हो, परफेक्टली फाइन। हो सकता है आप में से कुछ लोग घर वालों के प्रेशर के अंदर, मतलब अपनी सोसाइटी के प्रेशर के अंदर कर रहे हो। तो टेक्निकली ना अमर्त्य सेन की, जो डॉक्टर अमर्त्य सेन जी की डेफिनेशन के अंदर आप लोग भी गरीब हो। आई बात समझ में? क्योंकि अगर आप अपने मन से अपने फैसले नहीं ले सकते तो वहां पे उन्होंने उनको भी गरीब बोला है। तो इस तरह से ना अब हम यूनिडायमेंशनल अप्रोच नहीं अडॉप्ट करते पॉवर्टी की, पॉवर्टी को बहुत ही ब्रॉडर सेंस में देखा जाता है। इसी का नाम क्या है, Multidimensional Poverty, और इसी को मेजर करने के लिए हमारे पास इंडेक्स है एमपीआई। आई बात समझ में? तो इसको सर रिलीज कौन करता है? इसको रिलीज किया जाता है UNDP, United Nation Development Programme के द्वारा। अब यहाँ पर देख लो कौन सी कौन सी डायमेंशन इन्होंने कवर करी है। एक कवर किया गया हेल्थ को, दूसरा एजुकेशन को, तीसरा आपके जो लिविंग स्टैंडर्ड होते हैं। सर हेल्थ के अंदर क्या, हेल्थ के अंदर आपका न्यूट्रिशन हो गया, आपकी चाइल्ड मोर्टेलिटी, बच्चों की डेथ हो जाना, कहीं ना कहीं ये भी तो एक तरह की पॉवर्टी ही दिखाता है, ठीक है। एजुकेशन के अंदर आपका ईयर ऑफ स्कूलिंग हो गया, आपका स्कूल अटेंडेंस हो गया, ये सारी चीज़ें। और लिविंग स्टैंडर्ड को ना यहाँ पे छः पैरामीटर्स के ऊपर देखा गया है। आप लोग शायद विजिबल ना हो इस पर्टिकुलर पिक्चर के अंदर, मैं आपको बता देता हूँ। तो छः चीज़ें क्या है, देखो पहला है आपका कुकिंग फ्यूल, दूसरा है आपका सैनिटेशन, क्योंकि अच्छा अगर सैनिटेशन नहीं है, मतलब वहाँ का एनवायरनमेंट वगैरह चीज़ें ठीक नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप बीमार पड़ोगे। ड्रिंकिंग वाटर होना, ठीक है, उसी तरह से बिजली होना, इलेक्ट्रिसिटी, आपका हाउसिंग और आपके कुछ एसेट्स, ठीक है। तो ये छह पैरामीटर्स के ऊपर आपका लिविंग स्टैंडर्ड देखा जाता है। अब ध्यान रखना इन सभी की ना one third one third weightage है, मतलब वन थर्ड वेटेज हेल्थ की, वन थर्ड एजुकेशन की और वन थर्ड आपके लिविंग स्टैंडर्ड की। फिर उनके अंदर जो ऐसे डिवीजन होगा, अगर मान लो इसको दो पार्ट्स हैं तो वन थर्ड को डिवाइड किया तो न्यूट्रिशन की वन सिक्स हो गया और चाइल्ड मोर्टेलिटी की वन सिक्स वेटेज। तो वेटेज इस तरह से यहाँ पे दी गई है। आई बात समझ में? तो रिलीज किसने किया था? आपके यूएनडीपी और ओपीएचआई। यूएनडीपी तो जानते हो, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसके साथ ही Oxford poverty and human development initiative पहली बार लॉन्च हुआ था 2010 के अंदर। हंड्रेड से भी ज़्यादा डेवलपिंग कंट्रीज है उसके अंदर ये चीज़ देखी जाती है। अब अगर देखो इसके अंदर करें तो इंडिया के बारे में काफ़ी अच्छी बातें करी गई हैं। सर कैसे अच्छी बातें? देखो आप नोटिस करना, 2005-6 की अगर हम बात करें ना, मतलब आज से 17-18 साल पहले, तो उस टाइम पे लगभग चौंसठ करोड़, ठीक है ना, sixty six forty five million, मतलब चौंसठ करोड़ के आसपास लोग थे जो एमपीआई का शिकार थे, मतलब Multidimensional Poverty के अंदर थे। हमने अच्छा काम किया, ठीक है, अगले 10 साल के अंदर, मतलब 2005 से लेकर 2016 के आसपास तक, इन 10 साल के अंदर हमने 27 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला। ये जो Multidimensional Poverty थी ना, इससे बाहर निकाला। तो जो चौंसठ करोड़ का नंबर अब सैंतीस करोड़ हो गया, इतने लोग Multidimensional Poverty के अंदर है। फिर सर और अच्छा काम किया, चौदह करोड़ लोगों को और बाहर निकाला अगले तीन साल के अंदर, और अब ये नंबर तेईस करोड़ के आसपास है इन दो हज़ार उन्नीस इक्कीस के अंदर। तो इंडिया ने ना देखो आप नोटिस करो, पिछले पंद्रह सोलह सालों के अंदर चौंसठ करोड़ जो Multidimensional Poverty के अंदर थे, वहां से हमने इसको कम करके तेईस करोड़ पे ले आए हैं। तो चालीस करोड़ लोगों के रिगार्डिंग हमने Multidimensional Poverty कम करी है। ये दिखाता है कि हमारी गवर्नमेंट ना एफर्ट्स कर रही है, चाहे आप एम जी नरेगा की बात कर लो, हमारी सरकार लोगों को जो राशन देती है, ठीक है ना, तो ये सारी चीज़ों ने कहीं ना कहीं लोगों के अंदर जो हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया और उनके जो लिविंग स्टैंडर्ड है उनको इंक्रीज़ करने के अंदर मदद करी है। पच्चीस कंट्रीज़ की बात करें, जैसे मैं बात कर रहा था, उन्होंने अपने Multidimensional Poverty वैल्यूज़ को आधे से भी ज़्यादा कम कर दिया है। इसके अंदर आप नोटिस कर सकते हो चाइना भी इंक्लूडेड है, इंडिया भी है एंड बाकी कंट्रीज़ भी आप यहाँ पर देख सकते हो। इन 110 कंट्रीज़ के अंदर ना आपको लगभग 610 करोड़ लोग देखने को मिलेंगे, ठीक है। उनमें से अगर आप नोटिस करो तो आज भी 100 करोड़ से ज़्यादा या 110 करोड़ से ज़्यादा लोग अठारह परसेंट, मतलब एक सौ दस करोड़ लोग अभी भी Multidimensional Poverty के अंदर हैं, ठीक है। बेसिकली इन कंट्रीज़ में लगभग अट्ठारह परसेंट जो जनता है ना, वो अभी भी एम पी आई मतलब Multidimensional Poverty का अभी भी शिकार है। तो अभी भी और काम करना इसके ऊपर ज़रूरत है।
ठीक है, इंडिया के बारे में अच्छी बात यही है कि हमारी हर पर्टिकुलर पैरामीटर और हर सारे इंडिकेटर्स के अंदर रिडक्शन आई है। This is a very good thing. हमारी जो पूरे स्टेट्स हैं, ठीक है ना, वहाँ पर भी हमने काफ़ी तेज़ी से प्रोग्रेस करी है, तो this is a good thing in case of India. तो अभी भी देखो आपने नोटिस किया ना, अभी भी सत्ताईस तेईस करोड़ लोग, ठीक है, Multidimensional Poverty के अंदर है, तो उनको भी जल्दी से जल्दी इससे बाहर निकालने की ज़रूरत है। यूपीएससी ने 2012 में एक क्वेश्चन पूछा था इसी के रिगार्डिंग, एक बार कोशिश करना है इसको अटेम्प्ट करने की, मुझे बताना कि इसका आंसर क्या होगा। आगे चलते हैं, PACS के बारे में जिक्र कर लेते हैं। सर PACS क्या होते हैं? देखो PACS is primary agriculture credit societies. मैं आपको समझाता हूँ। दरअसल में होता क्या है ना, हमारे जो रूरल आप ना समझते हो, क्रेडिट आप समझते हो, क्रेडिट मतलब एक तरह से लोन मिलना, ठीक है ना। अब आप जानते हो कुछ फॉर्मल क्रेडिट होता है, कुछ होता है इनफॉर्मल क्रेडिट। फॉर्मल जो कहीं ना कहीं आप प्रॉपर इंस्टीट्यूशन से लेते हो, इनफॉर्मल जैसे आपने अपने दोस्तों से ले लिया, आपने किसी मनी लेंडर से ले लिया, ठीक है ना, इस तरह की चीज़ें। तो अगर फॉर्मल क्रेडिट की बात करें ना तो एग्रीकल्चर के अंदर बड़ा ही ज़रूरत हो जाती है। तो ऐसे केस में ना हमारा जो अलग अलग जो कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूशन हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे आप जानते होंगे ना, हमारा स्टेट लेवल के ऊपर आता है क्या, S C B, state cooperative bank, ये होता है स्टेट लेवल के ऊपर। फिर आ जाते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर सर क्या होते हैं, D C C Bs, district central cooperative banks. उसी तरह से हमारा जो रूरल लेवल के ऊपर, लोकल लेवल के ऊपर क्या जाता है, हमारे आ जाते हैं PACS. PACS क्या हो गया, PACS हो गया हमारा प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज। अब यहाँ पर होता क्या है, देखो जो अलग अलग किसान है ना, वो किसान यहाँ पे आपस में मिलते हैं, ठीक है। हमारे जो फार्मर्स हैं कहीं ना कहीं वो आपस में जुड़ते हैं, वो आपस में एक तरह से चीज़ें, मतलब जो भी उनके पैसे होते हैं उनको यहाँ पे इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। बेसिकली PACS के अंदर ना जो फार्मर्स होते हैं वही कहीं ना कहीं इसके मेंबर्स होते हैं, तो एक तरह की कोऑपरेटिव बॉडीज की तरह वर्क करते हैं। फिर जो भी पैसा इकट्ठा हुआ उसको अकॉर्डिंगली यूज़ किया जाता है, ठीक है ना, जिसको भी रिक्वायरमेंट होती है तो अलग अलग पर्पसेस के लिए क्रेडिट वहाँ से दे दिया जाता है, ठीक है ना। तो काफ़ी आसानी से कम समय के अंदर यहाँ पे इनको कैसे पैसे मिल पाए, कैसे लोन मिल पाए, यहाँ पे ये सारी कोशिश करी जाती है PACS के माध्यम से। ध्यान रखना ये क्रेडिट सोसाइटीज़ है और कोऑपरेटिव मैनर के अंदर वर्क करती हैं, जहाँ पर जो फार्मर्स होते हैं वही इसके मेंबर्स होते हैं, वही सारा काम इस तरह से चलाते हैं। फिर जिसको रिक्वायरमेंट होती है कहीं ना कहीं उसको दे दिया जाता है। फंड्स भी एक तरह से फ्लो कर सकते हैं इसके अंदर ना। तो ये तीन टायर इंस्टीट्यूशन आपको पता होना चाहिए, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट लेवल और कहीं ना कहीं आपका जो रूरल लेवल के ऊपर हमें ये देखने को मिलता है, ठीक है। अब क्या बात हो रही है दरअसल में, देखो अच्छी बात तो है PACS का कि अच्छे से लोन वगैरह मिल जाता है। अब बात ये हो रही है कि हमें कहीं ना कहीं ना ये जो PACS है इनको स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, क्योंकि आपने देखा है रूरल लेवल के ऊपर तो PACS वर्क कर रहा है, अगर इनको स्ट्रेंथन कर देंगे शायद कहीं ना कहीं लोगों तक हम अच्छा क्रेडिट दे पाएंगे। ऑल्दो ज़्यादातर क्रेडिट अभी भी हम शेड्यूल कमर्शियल बैंक से ही आता है, पर PACS को भी हम स्ट्रेंथन और कर सकते हैं। तो यहाँ पे बात किसकी करी गई है, एफ पी ओस की।
फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन की। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ये क्या चीज़ है, नहीं है एफपीओ। देखो कई लोगों को तो ऑलरेडी पता होगा एफपीओ के बारे में, पर जिनको नहीं पता ना मैं आपको समझा देता हूँ। ये ना एक तरह की ऑर्गेनाइजेशन है, इनको ना जो जैसे इसमें नाम लिख देना फार्मर, तो इसके मेंबर्स कौन होंगे, फार्मर्स। तो फार्मर्स के द्वारा एक तरह की वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन, उनकी मर्जी के से एक तरह की ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाएगी, जहां पर ना वो मिलकर सारी अलग अलग तरह की पॉलिसीज बनाएंगे। सर पॉलिसीज कैसी, देखो समझने की कोशिश करो। मान लो एक छोटा किसान है, अब छोटा किसान है मतलब उसकी लैंड बहुत छोटी है, तो कहीं ना कहीं आप नोटिस करो वो उसको हर चीज़ खरीदने में बड़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि अगर आप मान लो एक किलो सीड खरीदने गए तो आपको बहुत महंगे मिलेंगे, पर अगर मान लो इस तरह दस फार्मर इकट्ठे हो गए, उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बना ली, अब इनको हो सकता है पचास किलो सीड चाहिए होंगे, तो इनकी देखो जो पावर है वो बढ़ेगी कहीं ना कहीं। कल को ये अपनी फसल बेचने जाएगा तो सामने वाला ना जो बोलेगा इसको कि भैया ये मैं तेरी फसल इतने में खरीदूंगा, इसको वही दाम मानना पड़ेगा। पर अगर सब लोग इकट्ठे होते हैं, इकट्ठे होकर जाएंगे तो कहीं ना कहीं इनकी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाएगी, तो इनको ज़्यादा कमाई भी हो पाएगी। बाकी और भी जो इनपुट्स वगैरह खरीदने होंगे ना, तब भी इनको कहीं ना कहीं नेगोशिएट करने के अंदर आसानी होगी। कल को हो सकता है इनको लोन वगैरह भी मिलने में काफ़ी आसानी हो। तो ये सारी चीज़ें फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन की मदद से हो जाती हैं, जहाँ पर वो आपस में मिलकर डिसीजंस लेते हैं और कहीं ना कहीं वो जो डिसीजंस होते हैं, पॉलिसीज बनती हैं, वो काफ़ी अच्छी बन सकती हैं, क्योंकि सबने मिलकर उनको लिया है। आई बात समझ में? तो अगर हम PACS को कहीं ना कहीं इनके साथ इनको एम्पावर करने की कोशिश करें तो डेफिनेटली हमारे छोटे किसानों को चीज़ें डेफिनेटली लोन्स हो गया और बाकी चीज़ें हो गया, ये सारी प्रॉपरली मिल पाएंगी। तो हमने दोनों चीज़ें समझ ली, एफ पी ओस भी समझ लिया, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, और PACS तो हमने जान ही लिया है। क्लियर हुआ बातें? ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज Samarth. अब सर Samarth क्या है? देखो Samarth की फुल फॉर्म ना scheme for capacity building in textile sector है, ठीक है ना। नाम इसका देखो है Samarth है, बट इसकी जो फुल फॉर्म है वो इसी तरह से है। दरअसल में वो टेक्सटाइल के रिगार्डिंग था तो थोड़ा इस तरह से इसको फुल फॉर्म बना दी गई है, मतलब इसका जो एब्रीविएशन इस तरह से बना दी गई है, बट I understand कि Samarth के अंदर वो सारे वर्ड्स नहीं आते, पर आपको यही नाम ध्यान में रखना है, scheme for capacity building in textile sector. अब अगर आप नोटिस करोगे, देखो टेक्सटाइल सेक्टर ना इंडिया में काफ़ी पुरानी एक इंडस्ट्री है, ठीक है ना। और इसके अंदर अगर आप नोटिस करोगे तो अलग अलग तरह से आप देख सकते हो। एक हमारा आ जाता है ऑर्गेनाइज सेक्टर, एक आ जाता है अनऑर्गेनाइज सेक्टर। जैसे कई ना अभी भी आजकल आप नोटिस करोगे कुछ लोग अभी भी ट्रेडिशनल तरह से चीज़ों को बनाते हैं, टेक्सटाइल से बनाया जाता है ट्रेडिशनल तरीके से, हैंडलूम्स हो गया, आपके हैंडीक्राफ्ट्स हो गया, आपका सिल्क प्रोडक्शन भी इनफैक्ट ना सेरिकल्चर भी कुछ हद तक ट्रेडिशनल माध्यम से करी जाती है। वेयर एज ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर बड़ी बड़ी आप मशीनरियों की यूज़ करते हो, ठीक है ना, जो आपकी मशीन्स होती हैं, आपके हर चीज़ों के अंदर आपको इस तरह से मशीनों के माध्यम से चीज़ें यूज़ करी जाती हैं। पर आप नोटिस करो टेक्सटाइल सेक्टर ना डेफिनेटली बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को रोजगार देता है, एक काफ़ी ये एक लेबर इंटेंसिव हमें ये देखने को मिल जाता है, राइट। अब अगर इतनी बड़ी इंडस्ट्री है, कहीं ना कहीं यहाँ पर लोगों को प्रॉपरली स्किल करना भी तो ज़रूरी है। बिल्कुल सही बात है, तभी तो वो अच्छे से अपने लाइवलीहुड उनको मिल पाएगा, राइट। तो दरअसल में जो Samarth प्रोग्राम है ना, वो इसी के रिगार्डिंग चीज़ों को डील करता है कि कैसे उनकी प्रॉपर स्किलिंग करी जाए। तो ये हमारी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स के द्वारा है, ठीक है। तो नोडल मिनिस्ट्री कौन सी होगी? हमारी टेक्सटाइल मिनिस्ट्री, और इसको 2024 तक हमें इंप्लीमेंट कर रहे हैं। साथ में ही हमारा जो ministry of skill development and entrepreneurship है, क्योंकि स्किल्स की बात हो रही है ना, वो भी यहाँ पर साथ में आती है। प्रॉपर कैसे पॉलिसी होनी चाहिए उनके रिगार्डिंग यहाँ पे प्रॉपर वर्क देखा जाता है। पर काम यही है कहीं ना कहीं कि ना स्किलिंग को थोड़ा हम और इंक्रीज करें इनकी एंड प्रॉपर चीज़ें करी जाएँ। ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर ना हमारी वैल्यू चेन के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं उन सभी को कवर किया जाता है, पर दो चीज़ें कवर नहीं करी जाती। What is that? Spinning and weaving. मतलब आपका जो होता है ना कताई करना, ठीक है ना, उसको छोड़कर, और आपका जो बुनाई होता है वीविंग, उसको छोड़कर बाकी सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर बात करी गई है आपकी कि कैसे उनको स्किल करें, ठीक है ना, कि मान लो कोई नया बंदा आया, उसको कैसे आप स्किल करोगे, उसको बोलते हैं स्किलिंग। एक वर्ड होता है अप स्किलिंग। मान लो एक पर्सन है, ये ऑलरेडी स्किल्ड है, इसको कुछ ना कुछ काम ऑलरेडी आता है, पर ऐसा थोड़ी है कि हमेशा अपने आप को ना आगे आगे बढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो ऑलरेडी इसके पास स्किल्स है, पर उनको कैसे हम अपग्रेड करें, कैसे और नए स्किल्स और कैसे बेहतर स्किल्स इसको सिखाए जाए, तो उसको बोलते हैं अप स्किलिंग, मतलब अपने स्किल्स को और भी बेहतर करना। एक वर्ड यहाँ पर आता है रीस्किलिंग का। इसका क्या मतलब है? देखो मान लो एक पर्सन है, उसके पास कुछ स्किल्स है, पर ये जो स्किल है ना, ये इस पर्टिकुलर काम के लिए सही नहीं है। मान लो मैं समझाता हूँ, थोड़ा फर्क समझने की कोशिश करना। जैसे मान लो एक पर्सन है, सिंपल एग्जांपल समझाता हूँ। मान लो ना इसको सर कोडिंग आती है, पर कोडिंग आती है इसको सी प्लस प्लस के ऊपर, ठीक है। अब कल को इसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीखनी है, ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या होगा ना, इसको अपने आप को अपस्किल करना पड़ेगा। ऑलरेडी इसके पास कुछ स्किल्स है, पर इसको अपने आप को और हम स्किल्स बढ़ाते जा रहे हैं उसी डोमेन के अंदर, ठीक है सर। अब ये दूसरा पर्सन समझो, ये इसको भी सी प्लस प्लस कोडिंग आती है, पर कल को ना इसको कुछ मैनेजेरियल रोल मिल जाता है, तो मैनेजर वाले इसके पास स्किल्स आने चाहिए। तो यहाँ पर इसके पास स्किल्स कुछ अलग थे, पर इसको कुछ अलग स्किल्स चाहिए यहाँ पे जो मैनेजेरियल स्किल्स होती हैं, इसको बोलेंगे रीस्किलिंग। अप स्किलिंग के अंदर होता है आप सेम ही स्किल के अंदर ना कुछ और उसकी बढ़ोतरी कर रहे हो। रीस्किलिंग के अंदर होता है कि आपका जो जॉब रोल है वो थोड़ा डिफरेंट होता है, कहीं ना कहीं वहां पर आपको कैसे रीस्किल किया जाता है, तो ये चीज़ें रीस्किलिंग प्रोग्राम के अंदर इंश्योर करी जाती हैं। तो हमारे जो टेक्सटाइल सेक्टर के लोग हैं उनके अंदर भी नए लोगों के लिए स्किलिंग करना, जिनको ऑलरेडी थोड़े बहुत स्किल्स हैं उनको अपस्किल करना, और जो किसी दूसरी चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व थे पहले उनको कैसे हम रीस्किल कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको Samarth प्रोग्राम के अंतर्गत देखने को मिल जाएंगी। अलग अलग फीचर्स हैं इसके अंदर Samarth के अंदर, ठीक है ना। आपका Aadhaar enabled biometric attendance system है, आपकी ट्रेनिंग होगी, ठीक है, जो ट्रेनर्स हैं उनकी ट्रेनिंग होगी, ठीक है, मैनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम है, प्रॉपर ऐप्स वगैरह के थ्रू ये चीज़ें देखी जाती हैं। एम्प्लॉयमेंट भी आपको बाद में प्रोवाइड करी जा रही है, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल एंट्री लेवल के अंदर सत्तर परसेंट प्लेसमेंट तो पक्का होगी, नाइन्टी परसेंट अपस्किलिंग प्रोग्राम के अंदर भी पक्का इतनी तो इंश्योर यहाँ पे करी जा रही है। बाकी क्यू आर बेस्ड आपको ई सर्टिफिकेट्स वगैरह ये सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड करी जा रही है under the Samarth programme, right है, ठीक है। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is legal row between farmers and PepsiCo. अब देखो अगर आप नोटिस करोगे तो पेप्सीको के आपने जैसे लेज वगैरह I am sure कभी ना कभी तो लाइफ में खाए ही होंगे, ठीक है ना। तो अभी पता क्या हुआ है, हमारे पास एक P P V F R A है। सर ये क्या है P P V F R A? This stands for protection of plant varieties and farmer right authority. I repeat, protection of plant varieties and farmer right authority. दरअसल में है क्या ना, ये P P V F R A एक तरह की अथॉरिटी हमने बनाई है ताकि ना जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट जो प्लांट वैरायटीज़ होती हैं उनकी जो भी वैरायटीज़ आती हैं कहीं ना कहीं उनको हम कैसे कंजर्व करें, कैसे हम इंश्योर कर पाएँ कि नए नए लोग उनको नई नई प्लांट वैरायटीज़ को कैसे डेवलप कर सकते हैं, at the same time farmers के इंटरेस्ट भी वहाँ पे प्रोटेक्टेड रहे। बेसिकली ब्रीडर्स के भी राइट, जो कुछ नया ब्रीड कर रहे हैं, जो रिसर्चर्स हो गया और साथ साथ फार्मर्स हो गया, इनके राइट्स कैसे प्रोटेक्ट किए जाए, ये पर्टिकुलर अथॉरिटी इस चीज़ को इंश्योर करती है। तो अभी पता क्या हुआ है, ये जो अथॉरिटी अभी नहीं मतलब थोड़े टाइम पहले भी जो अथॉरिटी थी ना, इसने पेप्सिको का जो रजिस्ट्रेशन था with regards to a particular variety F L two zero two seven, इसको रिवोक कर दिया है। तो आप लोग समझ रहे होंगे sir sir F L two zero two seven ये क्या है? देखो जो आलू होते हैं ना, बेसिकली आप पोटैटो चिप्स खाते हो, अब ये जो लेस के अंदर जो आलू डलते हैं वो थोड़े अलग तरह के होते हैं, गेटिंग द पॉइंट. अब ऐसा पेप्सिको का मानना है कि भैया हमारे ये जो आलू है ना, ये हमारे आविष्कार हैं एक तरह से, ठीक है ना, जो आलू हम लेज वगैरह के अंदर डालते हैं, तो जो किसान इसको उगाते हैं कहीं ना कहीं जो पेप्सी है वो उनको देता है, ठीक है ना। तो इनका ये मानना था कि ये कोई और ना उगा पाए, ठीक है, और कोई इसको यूज़ ना कर पाए। तो इसको एक तरह से दो हज़ार सोलह में ये लाइसेंस मिल भी गया था छः साल के लिए दो हज़ार बाईस तक। बट बाद में क्या होता है ना, एक जो फार्मर एक्टिविस्ट होते हैं उन्होंने इसके रिगार्डिंग बोला कि नहीं ये चीज़ गलत है, इसका जो कंपनी के पास है ये रजिस्टर्ड पोटैटो वैरायटी के ऊपर है, आपने इनको दे रखा है, इसको यहाँ पे इसको रिवोक करना चाहिए। और एक्चुअल में फिर P P V F R A ने उसको रिवोक कर भी दिया। फिर ये बाद में गए कहीं ना कहीं दिल्ली हाई कोर्ट, दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि हाँ पेप्सी को गलत है, ऐसा नहीं हो सकता। तो ये चीज़ें इसके रिगार्डिंग थी, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो सेक्शन थर्टी फोर है उसके अंतर्गत इनको रिवोक किया गया है। अब क्यों रिवोक किया मैं आपको समझाता हूँ। दरअसल में ना क्या हुआ है कि इन्होंने ना इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन दी है। सर इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन का मतलब क्या है, देखो फर्क समझना। एक होता है आपने ना कुछ नई वैरायटी आप लेकर आए, ठीक है ना, और एक होता है आपने एक पुरानी वैरायटी को री इंट्रोड्यूस कर दिया। दोनों के चीज़ में देखो फ़र्क है। एक होता है कि आपने कुछ नया बना दिया और आपने एक काम क्या किया, आपने कोई पुरानी वैरायटी को नया बनाकर उसको निकालने की कोशिश करी है, है वो पुरानी वैरायटी, बस उसको थोड़ा इस तरह से री इंट्रोड्यूस किया गया है। तो यहाँ पर ना ऐसा माना गया है कि पेप्सिको ने ये चीज़ करी है, ना कि ये चीज़। तो अगर होता कि आपने नई वैरायटी बनाई है तब आपको ये चीज़ दी जा सकती थी, पर आपने तो ऐसा किया ही नहीं, पेप्सिको ने तो ये वाली चीज़ करी है, तो इस वजह से उनको नहीं मिलेगा। गेटिंग द पॉइंट. और इसी यहाँ पर ना इसके अंदर बात हुई है न्यू वैरायटी की और एक्सटेंट वैरायटी की। तो जब हम बात होती है ना न्यू वैरायटी की, तो न्यू वैरायटी के अंदर ना कोई नई चीज़ होनी चाहिए, कुछ नॉवेल्टी, कुछ उसमें एक नई चीज़ आपने ट्राई करी हो, तब आपको नई वैरायटी वाली चीज़ मिलती है। साथ में ही आपको क्या हो सकता है, आपको वो जो पर्टिकुलर चीज़ आपने बनाई वो अलग होने चाहिए, थोड़ी डिस्टिंक्टिव होनी चाहिए, वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए और उसमें स्टेबिलिटी होनी चाहिए। तो नई वैरायटी के अंदर ये चारों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। एक्सटेंट वैरायटी के अंदर तीन कंडीशन ट्रू होनी चाहिए नए वाले को छोड़ के, कि अलग भी हो, यूनिफॉर्म भी हो, स्टेबल भी हो। अब जो पेप्सिको वाला जो प्रोडक्ट है ना, जो F L two zero two seven जिनके आलू की बात कर रहा हूँ, वहां पर ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं। वहां पर वो नए वाली कंडीशन को वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा, इसीलिए उसको क्या बोला गया, एक्सटेंट वैरायटी और ना कि नई वैरायटी। इसीलिए जो अब ये जो चाहता था पेप्सिको, कहीं ना कहीं उसको नहीं माना गया। गेटिंग द पॉइंट. तो ये कुछ फ़र्क थे जो हमें पता होने चाहिए थे। तो साथ में ही सर और क्या क्या तरीके हैं जिसके अंदर रिवोक किया जा सकता है सर्टिफिकेट को। तो एक तो है कि उन्होंने गलत इन्फॉर्मेशन दी हो, वो हो गया। इसके अलावा किसी ऐसे पर्सन को दिया गया हो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो उसके लिए एलिजिबल ना हो, ठीक है ना। प्रॉपर अगर उसने डॉक्यूमेंट्स नहीं दिए हैं, प्रॉपर उसने साथ ही साथ ना मतलब मान लो कि रिक्वायर्ड सीड उसने प्रोवाइड नहीं करे हैं, एक्ट्स वगैरह के साथ कंप्लाई नहीं किया है, अगर ऐसा लगता है कि जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिया गया है वो पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ है, तो इन सभी माध्यम के अंतर्गत उसको रिवोक किया जा सकता है। तो आई होप आप समझ पाए होंगे कि फार्मर्स और पेप्सिको के बीच में जो लीगल विवाद एक तरह से चल रहा था, वहाँ दरअसल में जो जीत हुई है वो हमारे किसानों की हुई है, ठीक है ना। तो ये कुछ पॉइंट्स थे। ये जो F L two zero two seven है ना, मैं आपको इसका चलो आंसर बता देता हूँ। F L two zero two seven और कुछ नहीं, कहीं ना कहीं जो चिप्स वाली जो पोटैटो वैरायटी है ना, वो हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर एक्सटर्नल डिफेक्ट्स कम होते हैं, इसका ड्राई मैटर हाई होता है, क्योंकि आप नोटिस करो ना, आप घर पे आप आलू चिप्स बनाने की कोशिश करना, जो आपके घर में आलू आते हैं उसके थ्रू अगर आप खुद बनाओगे ना, कहीं ना कहीं वो आलू वो जो बात तो करकरापन होता है ना, वो नहीं होता। आलू का जो रंग होता है वो काला काला हो जाएगा जब आप उसको कहीं ना कहीं ना उसको फ्राई करने की कोशिश करोगे। पर यहाँ पर ये जो F L two zero two seven variety है जो पेप्सी को यूज़ करता है अपने लेस के अंदर, वहाँ पर ये सारी चीज़ें नहीं होती, स्टेबल शुगर होती है। तो यही एक तरह से वैरायटी है। दरअसल में क्या था, यूएस के अंदर इसको डेवलप किया गया था, 2016 में इन्होंने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया था, छः साल के लिए इनको मिल भी गया था और बाद में ये रिन्यू भी हो सकता है पंद्रह साल तक के लिए, पर उससे पहले ही इसको यहाँ पे रिवोक कर दिया गया था। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आज हमें समझ रही थी। ठीक है, तीन क्वेश्चन मैं आपको पूछ रहा हूँ, इन तीनों क्वेश्चंस का मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताओगे, कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो मैंने आपको क्वेश्चन दिए थे उनका मैं आपको एक बार क्विकली आंसर बता देता हूँ। एक पूछा था यूलिप के बारे में, यूनिफाइड लॉजिस्टिक्स इंटरफेस प्लेटफॉर्म क्या 2022 में लॉन्च हुआ था? बिल्कुल करेक्ट है, as a part of NLP, ये बात यहाँ पे बिल्कुल ट्रू हो जाएगी। बात करें सोलोमन आइलैंड की, तो क्या ये हमें इंडियन ओशन में देखने को मिलेंगे? नहीं, बिल्कुल गलत है। हमने याद करो देखा था ना पैसिफिक ओशन के अंदर मेलानेशिया हो गया, माइक्रोनेशिया, बाकी चीज़ें हमने पढ़ी थी, तो ये गलत हो जाएगा। तीसरा, लांबनी एम्ब्रॉयडरी आर्ट के पंजाब के अंदर प्रैक्टिस की जाती है, बिल्कुल गलत है। कर्नाटका के अंदर मेजरली प्रैक्टिस करी जाती है, पर और भी कुछ स्टेट्स मैंने आपको बताई थी, पर मेजरली कर्नाटका हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको सिलेक्टेड पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पे जाके सिलेक्टेड पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। तो I hope आप सभी को आज का सेशन अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.